नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे metal inert gas welding के बारे में, जिसे MIG वेल्डिंग के नाम से जाना जाता है। और यह एक ऐसी वेल्डिंग प्रोसेस है जो फ्यूज़न वेल्डिंग प्रोसेस का टाइप है और उसमें electric arc welding के अंतर्गत आती है और इनर्ट गैस वेल्डिंग है और साथ में ही एक नॉन प्रेशर वेल्डिंग भी है। और इस वेल्डिंग प्रोसेस को gas metal arc welding G M A W के नाम से भी जाना जाता है। तो बात करते हैं कि इस वेल्डिंग को डेवलप करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। 1940 के दशक में जब एल्यूमिनियम और स्टेनलेस स्टील को वेल्ड करने के लिए जो TIG वेल्डिंग थी वो एक स्लो प्रोसेस थी, तो जैसे जैसे हाई रेट ऑफ प्रोडक्शन हुआ तो उस दौरान एक फास्टर वेल्डिंग प्रोसेस की रिक्वायरमेंट हुई और उस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए MIG वेल्डिंग को डेवलप किया गया। तो बात करते हैं कि इस वेल्डिंग को करने के लिए हमें किस किस इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। सबसे पहले अगर हम बात करें पावर सोर्स, जो पावर सोर्स हमें इसमें चाहिए वो डीसी पावर सोर्स की इसमें रिक्वायरमेंट रहती है। और डीसी पावर सोर्स में भी डीसीआरपी मतलब कि डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी या डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, इसकी हमें ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि जो डीसीआरपी है इसको ज़्यादातर इसलिए यूज़ करते हैं कि इस पोलैरिटी में जो मेटल डिपोजिशन रेट है वो बढ़ जाता है और साथ में जो स्पैटर हैं वो भी कम बनते हैं और गुड क्वालिटी का वेल्ड बीड बनता है और एक स्टेबल आर्क और स्मूथ इलेक्ट्रोड मेटल ट्रांसफ़र हमें डीसीआरपी में मिलता है। और इस केस में जैसा कि इलेक्ट्रोड है जो पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जुड़ी होती है, जो एक एनोड होता है, और जो वर्क पीस होता है वह कैथोड नेगेटिव नेगेटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा होता है। उसके बाद जो इनर्ट गैस सिलेंडर की रिक्वायरमेंट होती है, ये जो सिलेंडर है जिसमें इनर्ट या सील्डिंग गैस वो फिल की जाती है। इनर्ट या जो सील्डिंग गैस हम यूज़ करते हैं, आर्गन, हीलियम, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन या फिर इनके मिक्सचर को भी यूज किया जा सकता है, लेकिन जो ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो आर्गन का यूज़ किया जाता है। उसके बाद है वेल्डिंग टॉर्च और गन। ये जो वेल्डिंग टॉर्च या जो गन है ये दो टाइप के हम यूज़ कर सकते हैं। एयर कूल्ड का यूज़ करते हैं जब हमारी जो करंट कैरिंग जो कैपेसिटी है 200 एम्पियर तक होती है, और जब हमारी जो करंट कैरिंग जो कैपेसिटी है वो 200 एम्पियर से ज़्यादा हो जाती है तो उस केस में हम वाटर कूल्ड वेल्डिंग टॉर्च या गन का इस्तेमाल करते हैं, जिसके लिए फिर हमें अलग से एक वाटर टैंक की अरेंजमेंट करनी पड़ती है। उसके बाद बात आती है इलेक्ट्रोड की। MIG वेल्डिंग में जो इलेक्ट्रोड हम यूज़ करते हैं वो कंज्यूमेबल एक वायर होती है या कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है, जो एक जो वायर स्पूल या फिर जो वायर रील है उसके ऊपर वाउंडेड होता है, जिसका डायामीटर जीरो दशमलव पाँच एम एम से तीन एम एम के बीच में हो सकता है। और जो फीड रेट है उसको पहले से ही प्री सेट किया जाता है, क्योंकि जो फीड रेट है वो बेसिकली डिपेंड करता है वायर के डायामीटर पे या फिर जो वर्क पीस की जो थिकनेस है उस पे ये डिपेंड करता है। तो इस तरह से ये बेसिक रिक्वायरमेंट रहती है MIG वेल्डिंग के लिए। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हम जो डीसीआरपी के इसमें ज़्यादा प्रेफर की जाती है, तो डीसीएसपी क्यों नहीं करते, जो डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी होती है या डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड नेगेटिव, उस केस में जो आर्क है वो ज़्यादा अनस्टेबल हो जाती है, इसलिए नहीं यूज़ करते। और साथ में ही लार्ज स्पैटर बनते हैं और इसके लिए फिर हमें अलग से एक इलेक्ट्रोड चाहिए जिस पर कैल्शियम या टाइटेनियम ऑक्साइड मिक्सचर की कोटिंग करने की आवश्यकता होती है डीसीएसपी के केस में। तो इसलिए हम डीसीएसपी को प्रेफर नहीं करते, ज़्यादातर डीसीआरपी को ही प्रेफर किया जाता है। अब बात करते हैं कि जो MIG वेल्डिंग है इसको कैसे किया जाता है, क्या प्रोसेस रहती है इसको करने की, और साथ में हम जानेंगे MIG वेल्डिंग की एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है और इसकी एप्लीकेशन क्या है। सो, सबसे पहले बात करते हैं कि इस वेल्डिंग को इनर्ट गैस एटमॉस्फेयर में कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में आर्क को इग्नाइट करने से पहले जो हमारे गैसेस के कनेक्शन होते हैं या जो वाटर फ्लो होता है उसको अच्छी तरह से हमें चेक कर लेना चाहिए। इसके अतिरिक्त हमें proper current, wire feed speed को भी सेट करना होता है तथा सभी जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन है उसको भी एक बार हमें अवश्य चेक कर लेना चाहिए प्रिकॉशन के तौर पर। तो अब बात करते हैं कि इस वेल्डिंग में जो हम आर्क इनिशिएट करते हैं कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में, उसको दो तरीके से किया जा सकता है। पहला मेथड रहता है कि हम जो हमारा जो करंट और जो शील्डिंग गैस का फ्लो है उसको हम ऑन करेंगे। उसके बाद जो कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है उसको वर्क पीस या जॉब के साथ हम स्क्रैच करेंगे और जैसा कि हम नॉर्मली करते करते हैं electric arc welding में, बिल्कुल वही प्रोसेस रहती है। और सेकंड मेथड ये होता है कि आर्क स्ट्राइक करने से पहले हम जो शील्डिंग गैस का फ्लो है या जो वाटर फ्लो है या फिर जो हमारा जो करंट है उसको हम ऑन कर देते हैं और कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड को वर्क पीस के साथ टच किया जाता है और फिर उसको फिर से पीछे हटा लेंगे, रिट्रैक्ट कर लेंगे और उसके बाद वेल्डिंग को फिर से फॉरवर्ड किया जाता है। तो इस तरह से जो आर्क स्ट्राइक करने से पहले हमें 15 एम एम के करीब कंज्यूमेबल वायर इलेक्ट्रोड को वेल्डिंग टॉर्च से हमें बाहर रखना होता है और वेल्डिंग करते समय जो वेल्डिंग टॉर्च है और जो वर्क पीस है इसके बीच में कम से कम 10 से 12 एम एम का गैप होना चाहिए और जो आर्क की जो हमारी लेंथ रहती है आर्क लेंथ तकरीबन एक दशमलव पाँच एम एम से चार एम एम के बीच में होनी चाहिए। और इस प्रोसेस में अगर हम बात करें सेमी ऑटोमेटिक है जो मैनुअली ऑपरेटेड है या फिर ऑटोमेटिकली वेल्डिंग है, वेल्डिंग सेट हमारे पास है, तो उस केस में सेल्फ एडजस्टेड जो आर्क है हम यूज़ करते हैं सेमी ऑटोमेटिक में, सेल्फ कंट्रोल्ड आर्क प्रिंसिपल का यूज़ करते हैं ऑटोमेटिक वेल्डिंग में। इनके प्रयोग से आर्क लेंथ को कांस्टेंट मेंटेन हम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इस प्रोसेस को हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जो सील्डिंग गैस हम इसमें यूज़ करते हैं, सील्डिंग गैस को बेसिकली हम यूज़ करते हैं जो हमारा मोल्टन वेल्ड पूल होता है उसको अच्छी तरह से कवर किया जाए ताकि जो एटमॉस्फेयर में जो गैसेज हैं तो उसके कांटेक्ट में ना आए, जिससे कि हमारा जो वेल्ड होता है या जो वेल्ड बीड होता है उसमें डिफेक्ट आ सकते हैं। उसके बाद जो हम बात करते हैं कि इस वेल्डिंग में हम अलग से कोई भी जो फ्लक्स है वो यूज़ नहीं करते, और साथ में ही जो गैस फ्लो रेट होता है, क्योंकि यहाँ पर हमारे फ्लो रेगुलेटर लगे होते हैं गैस फ्लो के, तो इसमें जो गैस फ्लो रेट है वो बेसिकली डिपेंड करता है जो नोजल का साइज़ होता है, हमारी जो वेल्डिंग टॉर्च या गन हम यूज़ करते हैं उसके नोजल के साइज़ पे वो डिपेंड करता है, और जो बेसिकली चार से चालीस लीटर प्रति मिनट हो सकता है, लेकिन जो मोस्ट कॉमनली हम रेंज होती है जो फ्लो ऑफ सील्डिंग गैसेस की वो रहती है सात से बारह लीटर प्रति मिनट। इस तरह से गैस फ्लो रेट हमारा इसमें रहता है। अब बात करते हैं कि इस वेल्डिंग को करते समय जो मेटल ट्रांसफ़र होता है, जो वेल्डिंग में जो मेटल ट्रांसफ़र होगा, क्योंकि इसमें क्या है कि हम कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं, और कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का हम यूज़ करते हैं तो जो इलेक्ट्रोड है वो कंज्यूम होगी, और मेटल ट्रांसफ़र MIG वेल्डिंग के केस में अलग-अलग तरीके से होता है, और वो डिपेंड करता है करंट पे और वोल्टेज पे डिपेंड करता है जो हम इलेक्ट्रोड को देते हैं। इसमें मेनली क्या है कि जो डिफरेंट वे हो सकते हैं मेटल ट्रांसफ़र के इलेक्ट्रोड से वर्क पीस तक। एक हो सकता है शॉर्ट सर्किट, जिसे हम डिप ट्रांसफ़र के नाम से भी जानते हैं। एक हो सकता है globular transfer, spray transfer, pulsed spray transfer या रोटेटिंग स्प्रे ट्रांसफ़र इसमें हो सकता है। तो ये कुछ मेथड्स हैं जिसको हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में थोड़ा डिटेल में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो अब बात करते हैं कि जो MIG वेल्डिंग होती है इसकी एडवांटेज क्या होते हैं, और सबसे पहले जान लेते हैं कि इस वेल्डिंग के द्वारा किस किस ज्वाइंट को हम आसानी से कर सकते हैं। Butt joint, lap joint, fillet और टी ज्वाइंट, कॉर्नर ज्वाइंट और एज ज्वाइंट इस वेल्डिंग से बड़ी आसानी से किए जा सकते हैं। और किस किस मटेरियल को वेल्ड करना आसान है।
स्टील को कर सकते हैं। स्टील जैसे स्टेनलेस स्टील हो सकता है, कार्बन स्टील हो सकता है, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और इनके अलोए, निकल और निकल के अलोए, टाइटेनियम इत्यादि को हम बड़ी आसानी से MIG वेल्डिंग से वेल्ड कर सकते हैं। दूसरी बात, जो MIG वेल्डिंग है, अगर आज की डेट की बात करें तो दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाने वाली वेल्डिंग भी है। अब बात करते हैं एडवांटेज की। अब जैसा कि इस वेल्डिंग को करने के लिए हाई डिग्री ऑफ ऑपरेटर जो स्किल है उसकी आवश्यकता नहीं होती। दूसरा, थिक और थिन दोनों टाइप के जो वर्क पीस है उसको बड़ी आसानी से हम इसमें वेल्ड कर सकते हैं और इस प्रोसेस को बड़ी आसानी से मैकेनाइज किया जा सकता है, मतलब सेमी ऑटोमेटिक कर सकते हैं, ऑटोमेटिक भी कर सकते हैं और किसी प्रकार के फ्लक्स का हम इसमें इस्तेमाल नहीं करते। और जो कॉन्टीन्यूस जो वेल्डिंग है वो हम हाई स्पीड पे कर सकते हैं, सभी पोजीशन में कर सकते हैं और जिससे हमें डीपर पेनिट्रेशन इसमें हमें मिलता है। तो कह सकते हैं कि MIG वेल्डिंग के द्वारा लार्ज मेटल डिपोजिशन रेट हम अचीव कर सकते हैं। और साथ में जैसा कि इस प्रोसेस में हमारा जो जो इलेक्ट्रोड की जो फीडिंग है वो कॉन्टीन्यूसली होती है, इसलिए जो MIG वेल्डिंग है वो TIG वेल्डिंग के मुकाबले ज़्यादा फास्ट है, एक फास्टर प्रोसेस है। लेकिन इतनी सारी एडवांटेज के बाद इसकी कुछ खामियां भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं। जैसा कि ये जो वेल्डिंग इक्विपमेंट है ये कॉम्प्लेक्स है और कॉस्टली है। कॉम्प्लेक्स इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारे वेरिएबल्स को हमें कंट्रोल रखना होता है, जैसे टॉर्च का angle, electrode stick out, welding parameter या इलेक्ट्रोड का टाइप और साइज़ को हमें मेंटेन करना होता है। और ये पोर्टेबल बहुत कम है, लेस पोर्टेबल प्रोसेस है और इसके द्वारा हम जो स्मॉल कॉर्नर हैं उनको वेल्ड करना डिफ़िकल्ट रहता है। और जैसा हमने शुरुआत में बात की कि प्रोसेस वेरिएबल ज़्यादा होने के कारण एक कॉम्प्लेक्स वेल्डिंग प्रोसेस भी है और इसमें हाई कूलिंग रेट होता है और हाई कूलिंग रेट के कारण जो मेटालर्जिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टी हैं ज्वाइंट की वो अफेक्ट हो जाती हैं। और इसके अतिरिक्त इस वेल्डिंग को आउटडोर वेल्डिंग एप्लीकेशन में हम यूज़ नहीं कर सकते, तो कह सकते हैं कि आउटडोर एप्लीकेशन के ये वेल्डिंग सूटेबल नहीं है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन की। MIG वेल्डिंग फेरस और नॉन फेरस मेटल की ज़्यादातर सभी को हम वेल्ड कर सकते हैं। साथ में जो मेटल फैब्रिकेशन इंडस्ट्री हैं जैसे ship building industry, automobile industry, pressure vessel industry, aircraft industry, even जो टूल स्टील और डाइज को भी हम इसमें वेल्ड कर सकते हैं। रेफ्रिजरेटर के पार्ट जो हम मैन्युफैक्चर करते हैं उस दौरान जो वेल्डिंग की आवश्यकता होती है तो MIG वेल्डिंग से उसे किया जा सकता है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की electric arc welding Metal inert gas welding, जो एक नॉन प्रेशर वेल्डिंग है, इनर्ट गैस वेल्डिंग है, जिसे हम गैस मेटल आर्क वेल्डिंग के नाम से भी जानते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।